तो हेलो दोस्तुम नमस्कार मैं स्वागत करता हूँ आज की अपने इस नए वीडियो में और इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप cryptocurrency में trading करते हैं या फिर आप cryptocurrency से पैसा कमाना चाहते हैं तो ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि पूरी दुनिया में top 10 cryptocurrency कौन सी है। वैसे तो 10,000 से ज़्यादा cryptocurrency इस पूरी दुनिया में available है। लेकिन हम आज बात करने जा रहे हैं कि वर्ल्ड की top 10 cryptocurrency कौन कौन सी है। ये कैसे decide होता है कि कौन सी currency number 1 पे है, कौन सी currency, cryptocurrency number 2 पे है। तो ये मैं आपको बता दूँ कि ये total जो depend करता है वो उस cryptocurrency का total market capital कितना है। market capital यानि उस particular currency में कितना fund लोगों ने निवेस किया है। जिस cryptocurrency में सबसे ज़्यादा निवेस हुआ रहेगा, उसका market capital सबसे ज़्यादा कहा जाएगा और वह number 1 पे होगा। तो आईए जानते हैं बारी-बारी से वर्ल की top 10 cryptocurrency कौन कौन सी है। तो मैं बात करता हूँ जो पहले number पे cryptocurrency आती है, उसका नाम है Bitcoin, जिसे हम short form में BTC कहते हैं, ये 2009 में launch हुआ था, और आज की अगर मैं price की बात करूँ, तो ये 35,88,000 रुपए पे trade कर रहा है, और इसका जो total market capital है, सबसे ज़्यादा market capital Bitcoin का है, जो कि पहले number पे आता है, 667 रुपए ये total इसका market capital है, यानि इतने 667 खरब रुपए इस cryptocurrency में पूरी दुनिया से लोगों ने निवेस किया हुआ है, या आप यूं कह सकते हैं, कि Bitcoin में लोगों ने इतना पैसा निवेस किया हुआ है, अगर इसकी मैं circulating supply की बात करूँ, जो कि कहा जा सकता है कि पूरी द cryptocurrency के बारे में, जिसका नाम है Ethereum, इसको short form में ETH कहते हैं, और यह 2015 में launch हुआ था, आज के date की बात करें, तो ये है 2,47,350 रुपए के आसपास, 1 October 2021 के मैं बात कर रहा हूँ, जिस टाइम मैं ये वीडियो वसूट कर रहा हूँ, उस टाइम का जो rate है, 2,47,350 रुपए, अग उस अपने wallet में रखे हुए हैं, और इसके total circulating supply की बात करें, तो जो market में available है, वो 11,78,000,000 Ethereum coin मार्केट में available है, अब मैं बात करता हूँ, number 3 पर आने वाले cryptocurrency, जिसका नाम है Cardano, अगर इसको short form में मैं बोलू, तो इसको ADA कहते हैं, और ये 2017 में launch हुआ था, आज के market price की मैं बात रहा है, और इसके market capital की बात करूँ, तो 54 खरब रुपए, इस particular cryptocurrency, जिसका नाम है ADA Cardano, short form में ADA, इसमें लोगोंने 54 खरब रुपए, पुरी दुनिया से लोगोंने निवेस किया हुआ है, और इसके circulating supply की बात करूँ, तो market में 32 अरब 4 क्रोड कोईन available है, number 4 पर जो कोईन आता ह है, 2017 में ये कोईन लॉंच हुआ था, और आज के price की में बात करूँ, तो 31,500 रुपए के आसपास इसका price चल रहा है, और इसका जो market capital है, वो है 33 खरब रुपए, जी हाँ आपने सही सुना, बिल्कुल 33 खरब रुपए, और इसका circulating supply की बात करें, जो market में coin available है, वो 16 करोड, एक 80,000,000 के आसपास ये coin market में available है, नेक्स्ट पांच में नंबर में जो coin आता है, उसे हम टीथर कहते हैं, short form में USDT बोला जाता है, और ये 2015 में launch हुआ था, आज की अगर मैं price की बात करूँ, क्योंकि ये stable currency है, एक डॉलर के बराबर ही आसपासी इसका जो rate होता वो चलता है लगवग 74 से 75 रुपए आप मान के चलिए, और इसके जो market capital है, लोगों ने 55 खरब रुपए इस particular coin में निवेश किया हुआ है, और इसके total supply की बात करें, circulating supply वो है 68 अरब coin यानि market में available है, नेक्स्ट छठे नंबर पे जो आता है cryptocurrency पूरी दुनिया में, वो है Solana, जिसको S.O. यल, सौर्थ हमे Sol बोला जाता है, अब ये 2020 में launch हुआ, सोची अभी एक साल भी नहीं हुआ है, मुश्किल से एक साल आपमान के चलिए, एक साल हो चुका है, और इस currency ने छठे नंबर पे कबजा जमाया हुआ है, और इसका जो अभी आज के rate की बात करूँ, तो 12,225 रुप की बात करूँ, तो 29 करोड 77 रुपे के आसपास चल रहा है, और इसका जो मार्केट कैपिटल है, यानि 36 खरब रुपे लोगों ने इस कोई में निवेश किया हुआ है, और इसका जो circulating supply है, जो मार्केट में अभी बात करूँ, वो है 46 अरब 75 करोड कोई मार्केट में अभी नेक्स्ट, आठमे नंबर पे जो क्वाइन आता है, यूएस्डी क्वाइन, जिसे यूएस्डी सी कहते हैं, ये 2018 में शुरू हुआ था, और आज की रेट की में बात करूँ, ये भी इस्टेबल क्वाइन है, तो ये एक डॉलर के आसपास इसका रेट चलता है, और ये 85 करोड इतना क्वाइन मार्केट में अबिलेबल है, नौवे नंबर पे जो क्वाइन आता है, पोलका डॉट, जिसे हम डी ओट कहते हैं, और ये 2020 में लॉंच हुआ था, और आज के रेट की बात करें, तो 2400 रुपए के आसपास आप समझें, यानि 2400 रुपए इसका जो र लाख क्वाइन मार्केट में अबिलेबल है, तसमिय और लाष्ट जो क्वाइन के में बात करूँ, तो उसका नाम है दोजी क्वाइन, जो की 2013 में लॉंच हुआ, और अभी आज का जो रेट है लगबग, सोलर रुपए के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, और इसका जो मार्क अब्टेन क्रिप्टो करेंसी कौन कौन से, उनका मार्केट कैपिटल कितना, उनकी सर्कुलेटिंग सप्लाई कितनी है, और उनका क्यारेट चल रहा है, तो ये चीज़े आपने इस वीडियो में जाना, नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे मैं करूँगा, तब तक के लिए, आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए, चैनल को सब्स्राइब करिए, लाइक करिए और सेर करिए अपने दोस्तों के साथ, और मेरे टेलिग्राम चैनल का जो लिंक है, वो मैंने डिस्क्रिप्टिप्शन में डाल रखा है, आप उसे भी ज सिगनल प्रोवाइड करता हूँ, फ्री में, जिसे आप ट्रेड करके पैसा कमा सकते हैं, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।